हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 23 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है RAJGHAT. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, select the correct word and fill in the blanks. बच्चे यहाँ पर आपको सही वर्ड को सेलेक्ट करना है और ब्लैंक्स को फिल करना है। तो यहाँ पर वर्ड्स हैं Bapu, Rajghat, Friday, National Gandhi Museum, Mohandas Karamchand Gandhi. These are words have to fill. First है the full name of Mahatma Gandhi is. Mahatma Gandhi का पूरा नाम क्या है? तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे Mohandas Karamchand Gandhi. People acknowledge Mahatma Gandhi as. लोग महात्मा गांधी को किसके नाम से भी जानते हैं? बापू। तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे Bapu. Mahatma Gandhi was cremated at. Mahatma Gandhi का अंतिम, it means अंतिम संस्कार या कह सकते हैं दाह संस्कार कहाँ पर किया गया? RAJGHAT पर। तो यहाँ पर लिखेंगे RAJGHAT. नेक्स्ट है every morning a prayer meeting is held at the samadhi of Gandhi. तो बच्चों गांधी जी की समाधि पर प्रत्येक किसकी सुबह मीटिंग होती है? तो बच्चों फ्राइडे, यहाँ लिखेंगे Friday. The name of the museum near the samadhi of Gandhi ji. Gandhi ji की समाधि के पास में जो म्यूजियम है कौन सा है? तो बच्चों नेशनल गांधी म्यूजियम है, यहाँ पर लिखेंगे। अब है question number two, match the following. बच्चों यहाँ पर मैचिंग करनी है। RAJGHAT the samadhi of Gandhi, तो बच्चों गांधी जी की समाधि है यहाँ पर, इसके साथ मैच करेंगे। नेशनल गांधी म्यूजियम कहाँ पर है? Belonging of Gandhi, it means Gandhi ji के उसमें सामान है। ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, सत्य और अहिंसा का जो वे था, पाथ था, वो किसने अपनाया? महात्मा गांधी ने, तो इसके साथ मैच करेंगे। अब बच्चों question number three, look at the pictures given below. नीचे दी गई पिक्चर्स को देखिए एंड राइट their names और उनके नाम लिखिए। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में क्या है? ये है बच्चों RAJGHAT, तो यहाँ पर लिखेंगे RAJGHAT. नेक्स्ट पिक्चर में क्या है बच्चों? ये है महात्मा गांधी, तो यहाँ पर लिखेंगे महात्मा गांधी। अब है question number four, answer the following questions. Where have you seen the picture of Mahatma Gandhi? आपने महात्मा गांधी की पिक्चर को कहाँ पर देखा है? तो बच्चों आंसर है प्रिंसिपल ऑफिस में, पुलिस स्टेशन में, इंडियन करेंसी पर जो भारतीय मुद्रा है, नोट है, library etcetera. Write two things about Gandhi ji samadhi. Gandhi ji की समाधि के बारे में आपको दो चीज़ें लिखनी है, दो बातें। तो बच्चों आंसर है Gandhi ji samadhi is always adorned with flowers. Gandhi ji की समाधि हमेशा फूलों से सजी रहती है। A lamp also keeps burning at the samadhi, और समाधि पर एक दीपक, it means दिया भी जला रहता है। Every Friday morning prayer meeting is held here. यहाँ पर प्रत्येक शुक्रवार की सुबह एक प्रार्थना सभा होती है।
Life skill, sign language, सांकेतिक भाषा। When we convey our thoughts and feelings to other through facial expression and hand gestures. जब हम अपने थॉट्स को, अपनी फीलिंग्स को अपने चेहरे के हाव भाव और अपने हाथों के जेस्चर्स से दूसरों तक पहुंचाते हैं, it is called sign language. तो इसे क्या कहते हैं? इसे साइन लैंग्वेज कहते हैं। अब यहाँ पर मैचिंग करनी है, जैसे कि बच्चों इस फेस में क्या है, इसके क्या हाव भाव बता रहे हैं, लाफिंग, इट मीन्स ये हंस रहा है तो लाफिंग के साथ मैच करेंगे। इस फेस में बच्चों एक्सप्रेशन कैसे हैं, क्राइंग, रो रहा है, तो बच्चे यहाँ पर इसके साथ मैच करेंगे। नॉइज पॉल्यूशन, ध्वनि प्रदूषण, तो बच्चों आप पिक्चर में देख सकते हैं कि किन किन चीज़ों से ध्वनि प्रदूषण होता है। नॉइज पॉल्यूशन होता है सच साउंड्स, ऐसी आवाज़ें, which cause pain to the human ears, जिससे मानव के कानों को पेन फील होता है, इट मीन्स दर्द अनुभव होता है, it is called noise pollution, इसे ध्वनि प्रदूषण कहा जाता है। चिल्ड्रन, बच्चों, write the names of two unwanted sounds which hurt your ears. अब बच्चों आपको ऐसी दो अनवांटेड अवांछित आवाज़ों के नाम लिखने ध्वनि के जो कि आपके कानों को हर्ट करती हैं, हानि पहुंचाती हैं। तो बच्चों आंसर है loud horn and loud speakers.
संस्कार शाला, focus on your goal, अपने लक्ष्य पर फोकस करें। Food and drink, have at least one glass of hot milk daily, रोजाना कम से कम एक गिलास गर्म दूध लें। एक्टिविटी में prepare a list for 3 days for how many glasses of water you take in a day. बच्चों आप 3 दिन तक कितने गिलास पानी पीते हैं इसकी एक लिस्ट बनाएंगे। गेम खेलेंगे, play any indoor game of your choice, अपनी चॉइस से कोई सा भी इंडोर, इट मीन्स घर में खेले जाने वाला खेल खेलेंगे, जैसे कि chess, ludo, carrom board etcetera. Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। इंक्लूड मीन्स होता है शामिल करना। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को ग्रीट करके, इट मीन्स अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में 2 बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balance diet, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय से पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.